So now life insurance corporation LIC और यहाँ पर आ चुकी है बहुत बड़ी खबर। देखिए चार घंटे हो गए इस खबर के आने। और यहाँ पर कंपनी जो है वो बोनस और डिविडेंड पर यहाँ पर बातचीत जारी कर रही है, अपनी शुरू कर रही है। बोनस शेयर आपको मिलने वाला है और ये रिवाइवल की तैयारी है। इसका जो शेयर प्राइस जिसके अंदर एकदम जान जो है वो जा चुकी है इस स्टॉक की, उस जान को दोबारा फूकने के लिए इसके अंदर बोनस शेयर का सहारा लिया जा रहा है। जी हाँ, डिविडेंड का सहारा नहीं, ये बोनस शेयर का ही सहारा होगा। अब ये अनुमत ऐसा देखा गया है कि नई कंपनी जो लिस्टेड कंपनी है वो तुरंत आकर बोनस देती थी, दे देती है। क्या ये कितना सही है, क्या ये रिवाइवल ला पाएगा या नहीं? बोनस शेयर ये तो पक्का है आपको मिलने वाला है। ये Q2 के अंदर यहाँ पर कभी भी यहाँ पर खबर आ जाएगी, ऑफिशियली यहाँ पर अनाउंस कर दिया जाए कि एक पर एक का बोनस या दो पर एक का बोनस यहाँ पर जो है आपका आ जाए। लेकिन बोनस की खबर जो है वो शुरू हो चुकी है, ठीक है ना। और इसके यहाँ पर सोर्सेस है, तो ऐसा भी नहीं है कि कोई फेक खबर हो, LIC की तरफ से ही यहाँ पर निकल के आएगी। बोनस शेयर कर ऊपर जो डिविडेंड के ऊपर जो है वो विचार कर रहे हैं। तो चलिए अब देखते हैं, यहाँ पर समझते हैं कुछ चीजें। तो अभी देखिए LIC का शेयर जो है वो high dividend जो है वो पे कर सकती है आपको। इवन यहाँ पर प्लान कर रही है बोनस शेयर के, ये मिंट की तरफ से न्यूज आ चुकी है। बाकी यहाँ पर क्यों प्रॉब्लम आई है LIC के स्टॉक में, इसको समझते हो। क्या बोनस शेयर देने से क्या वो प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी जो कि LIC के शेयर को नीचे ले गई है? हाल ही में एक लिस्टेड कंपनी जो कि आप जानते हो नायका, लमसम तेरह सौ रुपए चौदह सौ रुपए का प्राइस था जब ये इसके अंदर बोनस शेयर की खबर आई। आज उस बोनस शेयर की खबर आने के बाद आज इस शेयर प्राइस का भाव देखिए, ये लगातार ये नायका का चार्ट है, हर दिन प्रेशर, किसी दिन कम प्रेशर, किसी दिन ज्यादा प्रेशर, किसी दिन यहाँ पर सात परसेंट नीचे, किसी दिन दो परसेंट नीचे। आज तो हद कर दी है, लगातार दो दिनों से तेरह चौदह परसेंट की गिरावट आ चुकी है इस शेयर में। तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ का शेयर यहाँ पर बोनस की खबर आने के बाद अब 983 पर ट्रेड कर रहा है इस वक्त। तो क्या ऐसा ही LIC के अंदर हाल होने वाला है? मे बी पॉसिबल है, क्योंकि बोनस देना आपके रिवाइवल होने का कोई भी यहाँ पर संकेत नहीं देती है। बोनस की वजह से आपका शेयर प्राइस जो है वो स्प्लिट हो जाएगा, आधा रह जाएगा। अगर एक पर एक देंगे तो आधा रह जाएगा शेयर प्राइस। उसमें क्या होगा, उसमें ट्रेडर इंटरेस्ट दिखा-, दिखाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि आपका जो दो सौ ढाई सौ रुपए का जो शेयर है वो उठकर तुरंत पाँच सौ हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ट्रेडर का इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, लोग सस्ते दाम पर खरीद पाएंगे LIC के शेयर को, बस यही है। लेकिन अभी भी अगर देखें 583 का प्राइस जो है ना, 580, 592 का जो प्राइस है ये भी अभी जो देखा है वो सस्ता है। लेकिन इसके जो पीयर कंपैरिजन, अगर LIC मार्केट में अकेला होता then हम समझते कि ब्रांड वैल्यू है, बट आपके सामने HDFC लाइफ है, बाकी SBI लाइफ है, तो ये सब क्या कहते हैं, इनके कंपैरिजन क्या ऐसा हुआ कि LIC के शेयर प्राइस में इतना दबाव देखने को मिला?
बाकी के कंपैरिजन। अब देखिए बोनस शेयर तो ये दे रहे हैं, यहाँ पर नंबर ऑफ इक्विटी शेयर देखिए जो कि मार्केट में इतने शेयर्स अवेलेबल है, 632.50 करोड़ शेयर्स अवेलेबल है मार्केट के अंदर ऑलरेडी, जो कि अभी अभी कंपनी लिस्टेड हुई है तब जाकर ये है। ये इतने नंबर ऑफ शेयर्स तब होते हैं जब आप एक बार बोनस या दो बार बोनस दे चुके होते हैं, स्प्लिट हो चुका होता है आपका। फेस वैल्यू 10 है, उसके बावजूद अगर ये फेस वैल्यू 10 है तो ये तो यहाँ पर स्प्लिट भी नहीं कर सकते, क्योंकि अगर स्प्लिट कर दिया तो कहाँ नंबर ऑफ शेयर पहुंचे, कहाँ पर भाई साहब। तो ये बोनस शेयर अगर एक पर एक दे दिया या दो पर एक दे दिया तो ये तो हजार करोड़ के आसपास नंबर ऑफ शेयर्स आपके मार्केट में पहुंच जाएंगे, हजार करोड़ नंबर ऑफ शेयर्स आपके मार्केट में पहुंच जाएंगे, जिसकी वजह से आप कहिए कि बहुत अच्छा ये रनअप दे जाए, बहुत मुश्किल है, बहुत बहुत मुश्किल है। इसके अंदर ठंडापन आ जाएगा इतने नंबर ऑफ शेयर बढ़ने की वजह से। तो यहाँ पर ना क्या होने वाले, कैसे होने वाले, समझ में नहीं आ रहा। बोनस शेयर तो अभी देना ही नहीं चाहिए क्योंकि नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स आपके बहुत ज़्यादा है। आपका जो मैनेजमेंट है उसको क्या करना चाहिए, यहाँ पर जो प्रीमियम की जो हालत बिगड़ रही है, कंपनी के प्रीमियम की जो हालत बिगड़ रही है, बाकी कंपनियों के कंपैरिजन आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो लगातार यहाँ पर जो है अनस्टेबल होती जा रही है एलआईसी की, जबकि एचडीएफसी लाइफ और एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस की स्टेबिलिटी है, वहाँ पर हमको स्टेबिलिटी दिखती है। हालांकि वो जो है वो एलआईसी को टक्कर नहीं दे पा रही है, एलआईसी की वैल्यूएशन बहुत बैठती है, बट यहाँ पर फिर भी ये जो कंपनियां हैं इनकी स्टेबल अर्निंग है, एलआईसी की कोई भी स्टेबल अर्निंग नहीं है। अभी हाल ही में जो क्वार्टर रिजल्ट आए उसमें आपने क्या देखा एलआईसी में, उसमें आपका नेट से नेट प्रॉफिट जो है वो आपका 2400 करोड़ से घटकर 600 करोड़ रह गया। तो प्रीमियम में जो गिरावट है जो कि हमको देखने को मिल रही है और जो यहाँ पर फाइनेंशियल रिजल्ट्स है जो जो अनस्टेबिलिटी दिखा रहे हैं, कंपनी को इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, तब जाकर स्टॉक में जो है जो आपका एक वैल्यू, जो आप एक ब्रांड वैल्यू खो रहे हो वो आपकी वापस आती हुई दिखेगी मार्केट के अंदर और आपका शेयर प्राइस बढ़ता हुआ दिखेगा, ना कि यहाँ पर बोनस देने से कोई काम बनने वाला है। देखते हैं कंपनी के मैनेजमेंट क्या करता है, क्या बोनस शेयर से बाकी में कुछ करना होता है। मेरे हिसाब से बोनस शेयर देने से कुछ भी नहीं होने वाला है। जो ये सोच रहे कि ब्रांड वैल्यू वापस लौटेगी, ब्रांड वैल्यू अभी भी आपकी है, लेकिन जो आप एक चमक खो चुके हैं मार्केट के अंदर, वो बोनस शेयर देने से वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। अगर आपकी हालत और खस्ता होती जाती है, देन यहाँ पर जो है आपका जो प्रीमियम अगर आपका और गिरता जाता है बाकी कंपनी के कंपैरिजन, तो यहाँ पर आपका शेयर और गिरता हुआ जाएगा बोनस देने के बावजूद भी। तो ये हालत है। और डिविडेंड पे करना ये तो आपका भाई ये हक है, शेयर होल्डर का हक है, डिविडेंड आपको पे करना ही होगा। आप कमा रहे हो, अच्छी खासी कर रहे हो, तो आपको डिविडेंड पे करना ही होगा। एलआईसी की वैसे भी प्रीमियम वाली कंपनी है भाई। तो ये सारी चीज़ें हैं, जब तक कंपनी की हालत सही नहीं होगी तब तक यहाँ पर जो है आपके शेयर प्राइस में रिकवरी बहुत मुश्किल है। हम बात कर रहे थे, पहले हमने सोचा कि मार्केट गिर रहा है तो यहाँ पर स्टेबिलिटी की, अनस्टेबिलिटी की वजह से एलआईसी का शेयर यहाँ पर गिर रहा है, क्योंकि एलआईसी की जो एक वैल्यू है मार्केट के अंदर, जो पैसा लगा रखा है स्टॉक मार्केट में, उसकी वैल्यू गिर रही है, तो एलआईसी का शेयर गिर रहा है। बट मार्केट रिकवर हो गया, शेयर रिकवर हो गए, फिर भी एलआईसी का जो शेयर है वो रिकवर नहीं हुआ। तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर अब हमको दिख रहा है कि प्रीमियम एक प्रॉब्लम है, तो इन सबसे निपटना होगा एक्चुअल में। तो यहाँ पर क्या करती है कंपनी, इसके ऊपर नजर रखिए। बोनस शेयर से यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला। ऐसा मत कीजिएगा कि बोनस शेयर के चक्कर में आप खरीद लें शेयर, और ऐसा बिल्कुल भी अभी मत करिएगा, बिल्कुल भी ऐसा करने की जरूरत नहीं है। तो जैसा है वैसा चलता रहे, नायका जैसा हाल ना हो। अब ये आज खबर आई है, मंडे के दिन देखते हैं मार्केट के अंदर एलआईसी का रिएक्ट किस तरीके का रहता है, इसके इस खबर के ऊपर कैसा रिएक्ट करता है। अगर नेगेटिव करेगा, हाईली नेगेटिव करेगा, देन आप समझ जाइएगा हाईली नेगेटिव होने वाला है। अदरवाइज यहाँ पर पॉजिटिविटी तो कुछ दिखती नहीं है फिलहाल। तो इससे जो है नए लोग थोड़ा सा थोड़ा सा दूर रहिए यहाँ से, अभी अभी थोड़ा सा अटके रहिए। और बाकी कोई आगे खबर आती है उस पर ध्यान दीजिए, बस यहाँ पर अभी यही कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर कुछ नहीं दिखता। ये जो बिग जिस वैल्यू पर बैठे हैं वो वैल्यू बहुत कम है इनके हिसाब से, इस कंपनी के ब्रांड वैल्यू के हिसाब से। बट ये वैल्यू ओके, यहाँ से गिरना नहीं चाहिए, यहाँ कंसोलिडेट के मोड में चलाया है तो ज़्यादा बेहतर है, गिरे ना, नायका जैसा हाल ना हो। तो आपका क्या कहना है एलआईसी की इस खबर के ऊपर, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए जाए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।